बीशट गरीबी और आर्थिक संकट से जूज रहे बुलीविया में किसानों का हिंसक प्रदर्शन का दौर जारी है सोमवार यानि चार अक्टूबर को एक बार फिर सैक्डों किसान सड़को पर उतराय और सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया जब पुलिस ने प्रदर्शन कारी किसानों को रूका तो हिंसा भड़ा कुथी प्रदर्शिन कारी किसानों ने जहां पुलिस पर पठाका बंपे के वहीं प्रदर्शिन कारी किसानों को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने आसू गैस के गोले दागे और हवाई गोलिया भी चलाई या आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि प्रदर्शिन कारी किसान जहां पुलिस पर हमला करते हुए दिख रहे हैं वहीं पुलिस कर्मी आसू गैस की गोले दाफ्ते नज़र आ रहे हैं पुलिस के मताबिक इस प्रदर्शन के दौरान दर्जिनों लोग घायल हुए हैं जबकि कई लोगों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया दरसल लापाज शहर में पिछले एक महिने से प्रदर्शन कर रहे किसान स्थानिय बाजारों में कोका की पत्तों को बेचने के लिए पर्मिट की मांग कर रहे हैं लेकिन सरकार पर्मिट देने को तयार नहीं साथ ही किसानों का आरोप है कि सरकारी अधिकारी कोका उत्पादों को बेचने के लिए बने बाजारों को भी बंद कर रहे है जिसकी वज़े से उन्हें फसलों को बेचने में खासी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है